हेलो गाइड्स, ओवरलेट्स में आपका स्वागत है दोस्तों। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे रहोगे। तो गाइड्स आप लोग देख सकते हैं कि टीसीएल कंपनी का crt tv जो 21 इंच का यानी 21 इंच का सीआरटी कल टीवी है। तो गाइड्स इस, इस टीसीएल कंपनी के टीवी पे क्या फॉल्ट हुआ है, इसमें देखिए आप लोग, मैं टीवी पे जब लाइन देता हूँ और वीडियो देखिए कितना डिम पिक्चर आ रहे हैं। ओके, कैमरा में थोड़ा सा साफ आ रहे हैं, लेकिन और भी पिक्चर रियल में डिम है, यानी डिम पिक्चर जो लो ब्राइटनेस बोल सकते हैं आप, यानी पिक्चर ट्यूब डैम्प हो चुके हैं, डाउन हो चुके हैं। ठीक है, तो इसी प्रॉब्लम, अगर आपके भी ऐसे प्रॉब्लम आते हैं कि पिक्चर ट्यूब की लाइट बहुत कम हो चुके हैं और जो पिक्चर है बहुत ब्लैक हो गए हैं, यानी काला हो गया है, यानी पिक्चर का जो ग्लेज है वो ठीक नहीं है, तो अगर ऐसा प्रॉब्लम होते हैं पिक्चर ट्यूब ख़राब होने से। ओके, पिक्चर ट्यूब के अंदर जो गैस रहता है वो कम हो जाते हैं, इसके लिए ऐसी प्रॉब्लम आते हैं। तो चलिए मैं दिखाता हूँ आप लोगों को कैसे आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। एक तो हो गया पिक्चर ट्यूब चार्ज करके आप इसको ठीक कर सकते हैं, लेकिन गाइस उससे भी, उसका अलावा भी और एक आपके पास सॉल्यूशन है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो देखिए पूरा वीडियो ध्यान से, अगर आपको काम सीखना है तो, और स्किप मत कीजिएगा क्योंकि एक एक पॉइंट आपके लिए बहुत जानकारी हो सकते हैं। तो देखिए मैं टीवी को खोल दिया और देख सकते हैं आप इंटरनली जो सर्किट है इसका वो भी टीसीएल कंपनी का ही है। देख सकते हैं आप, ये जो बोर्ड है ओरिजिनल बोर्ड है। ओके, देख लीजिए आप बहुत अच्छे से बोर्ड को। और देखिए एक तो हो गया जो कि अगर पिक्चर पिक्चर डाउन होता है, अगर लाइट कॉन्ट्रैक्ट कम होते हैं तो एस टी का जो यहाँ पे दो पीसेट है, ऊपर का जो फोकस हो गया और नीचे का जो स्क्रीन का है, देखिए ये ये वाला जो मैं घुमा रहा हूँ नीचे वाला, ठीक है, हर कोई टीवी में, जस्ट टीसीएल बोल के नहीं, हर कोई टीवी पे आपका अगर ऐसा प्रॉब्लम आते हैं तो मैं जो कर रहा हूँ ना सॉल्यूशन, ऐसे ही आपको करना है। तो देखिए यहाँ पे देखिए पिक्चर अभी आएगा। ओके, पिक्चर आ गया। तो देखिए पिक्चर कितनी डिम पिक्चर है, यानी लो कॉन्ट्रैक्ट, जो इसका जो अंधेरा अंधेरा पिक्चर है, आप कुछ भी बोल सकते हैं अपनी भाषा में। तो देखिए यहाँ पे नीचे जो स्क्रीन का है पीसेट और ऊपर में फोकस का, तो मैं नीचे स्क्रीन का यानी लाइटिंग बढ़ाऊंगा इसका। तो देखिए मैं लाइटिंग बढ़ा रहा हूँ। ओके, तो मैं लाइटिंग बढ़ा रहा हूँ और आप देखिए टीवी के स्क्रीन पे लाइट पूरा फुल कर दिया मैं, लेकिन फिर भी इसका जो ओरिजिनल जो पिक्चर होना चाहिए वो पिक्चर नहीं है, फिर भी डाउन है इसका पिक्चर, क्योंकि कैमरा पे थोड़ा सा अच्छा दिखता है सब कुछ, इसलिए आपको दिख रहा है कैमरा में अलग, लेकिन रियल में और भी डाउन है। तो चलिए इसी के जो इसी प्रॉब्लम है, इसी प्रॉब्लम के ऊपर मैं आपको दिखा रहा हूँ कि आप कैसे इसका जो सॉल्यूशन है, आप सॉल्यूशन कहाँ से कर सकते हैं इसको। तो चलिए वही देखिए आप पूरा ध्यान से।
ओके, तो चलिए मैं टीवी को खोल लेता हूँ। उससे पहले मैं ये भी सॉकेट को खोल दिया, ये भी पिन को। अभी मैं इसका जो बोर्ड है, बोर्ड को बाहर निकालूंगा। एक एक करके इसका सारे सॉकेट, जो स्पीकर वगैरह, जो ए वी टू का सॉकेट है, पी सेट का, सब कुछ खोल दूंगा। और एस टी का जो कैप है वो थोड़ा सा शॉर्ट हो रहा था, यानी कम वायर छोटा था, इसलिए उसको भी खोल दिया मैंने। अब जस्ट आपको दिखाना है जो काम है, मेन काम। तो गाइड्स यहाँ पे मेन, मेन जो काम है वो क्या है, आपको एक बार देख लेना है 110 वोल्ट जो है वो सही है या फिर नहीं। अगर सही होगा 110 वोल्ट, ठीक है, वो अगर सही होगा तो बिल्कुल सही है, क्योंकि ज़्यादातर केस ये पिक्चर ट्यूब से होते हैं। फिर भी आपको एक बार वोल्टेज देख लेना चाहिए। तो चलिए मैं डायरेक्टली जाता हूँ जहाँ से प्रॉब्लम होते हैं, ठीक है। आप एस टी पे चल जाइए और एस टी पे वहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा हीटर का पिन। हर कंपनी का हीटर का पिन होते हैं एस टी पे। तो वहाँ से एक रेजिस्टेंस के थ्रू वोल्टेज ड्रॉप सॉरी पास होते हैं, ठीक है, रेजिस्टेंस देके पास होते हैं वोल्टेज। तो आपको क्या करना है, वहाँ पे जो रेजिस्टेंस होता है ना, उसको ओपन करके खोल के फेंक देना है, यानी खोल के बोर्ड से खोल देना है। आप एक पिन ओपन कर सकते हैं या फिर आप दोनों पिन को ओपन कर सकते हैं, आपकी मर्जी। तो चलिए मैं दोनों पिन को ओपन करके मैं खोल के रख देता हूँ, लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो एक पिन लगे रहेगा तो उसका भी कोई काम नहीं है। तो चलिए मैं दो पिन को ओपन कर दिया, ये जो है हीटर लाइन का रेजिस्टेंस है। तो चलिए मैं जैसे कर रहा हूँ बस आपको ऐसे करना है। और अभी क्या करना है, अभी आपको एक वायर लेना है, यानी तार, उसको लेना है और उसको लेके डायरेक्ट आपका जो हीटर का पिन होता है एस टी का, वहाँ पे लगा देना है। डायरेक्ट हीटर के लाइन पे, हीटर के पिन पे आपको सोल्डर कर देना है जो वायर है। और उस वायर को अब लेना पड़ेगा कहाँ से, बोर्ड की कहीं से भी आपकी जो आपका इच्छा हो, जहाँ से भी आपका शॉर्टकट मिलता है वहाँ से आप ले लीजिए, वायर को पास कर दीजिए। तो देखिए मैं ऊपर से पास कर दिया, यहाँ पे एक छेद था वहाँ से। अभी मैं क्या करूँगा, तो चलिए अभी जो मेन इम्पोर्टेंट पॉइंट है इसको आप फॉलो कीजिए। अभी मैं क्या करने जा रहा हूँ, अब इस वायर को ले लिया और इस वायर को लेके हर कंपनी का एस टी होता है, हर कंपनी के एस टी के जो गैप होता है आपको मिलेगा। ये जो देख रहे हैं आप यहाँ पे, ये जो गैप हर कंपनी के एस टी पे ही मिलेगा आपको। तो क्या करना है, यहाँ से लगाना है ऐसे एस टी का, एस टी का जो वायर है। आप जितने वायर का यहाँ पे यानी एक राउंड दो राउंड जैसे जितना राउंड घुमाएंगे आप, ऐसे ही आपका वोल्टेज बहुत बढ़ जाएगा हीटर का। तो ऐसे लगाना नहीं है, अगर ऐसे लगाएंगे आप तो वोल्टेज डाउन होगा, यानी ड्रॉप होगा, कम हो जाएगा। तो आपको इधर से यानी आपके लेफ़्ट साइड से इसको राउंड करना है, घुमाना है। तो देखिए यहाँ पे एक राउंड घुमा दिया मैं और अभी एक राउंड और दूंगा। तो चलिए दो राउंड हो गया। तो यहाँ पे जितने राउंड आप घुमाएंगे उतने राउंड बढ़ेगा वोल्टेज, और उधर से यानी उल्टा साइड से दाएं तरफ से अगर आप राउंड घुमाएंगे तो आपका वोल्टेज जो है ड्रॉप होगा। एच टी का फंक्शन जो यहाँ पे है ऐसे ही काम करता है, जो कुछ भी नहीं यहाँ पे एम्पियर काम करते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी वोल्टेज आपको मेजर करना ज़रूरी है, क्योंकि वोल्टेज अगर हाई होगा तो पिक्चर ट्यूब कट सकते हैं तो ख़राब हो सकते हैं। तो चलिए वोल्टेज मेजर कर लेता हूँ हीटर पे रख के मीटर को, यानी एसी लाइन पे रख के वोल्टेज मेजर कर रहा हूँ। तो चलिए वोल्टेज मेजर करते हैं और देखते हैं वोल्टेज कितना दिख रहा है। तो देखिए यहाँ पे अभी वोल्टेज नहीं दिख रहा है क्योंकि सॉकेट वगैरह कुछ लूज हुआ। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए 4.9 वोल्टेज तक है, यानी 5 वोल्ट, लगभग 5 वोल्ट के आसपास वोल्टेज आ चुके हैं। तो 5 वोल्ट में कोई प्रॉब्लम नहीं करने वाला है क्योंकि 3 वोल्टेज में चलता है, 5 वोल्ट में कुछ नहीं होगा। अगर ज़्यादा हो जाएगा तो आपको कम करना है, फिर भी आप कम कर सकते हैं एक राउंड कमा के। ओके, जितने राउंड आप बढ़ाएंगे ना, वहाँ पे एस टी का जो पिन था, गैप था, वहाँ से आप जितने राउंड बढ़ाएंगे उतने आपका वोल्टेज बढ़ेगा, जितना राउंड कम करेंगे उतना कमेगा। अगर आप राइट साइड से लेंगे, राउंड घुमाएंगे तो भी कम हो जाएगा, यानी जीरो। तो आप देख लिए। और वो जो वायर था उस वायर को डायरेक्ट आपको हीटर के बेस में जो हीटर का पिन है उसमें लगा देना है, बेस बोर्ड में, जैसे मैं लगाया। और अभी देखिए, अभी ये भी लाइन देता हूँ और क्या होता है। तो चलिए ये भी लाइन पे दे दिया मैं, और अभी पिक्चर आपको दिखाते हैं। पिक्चर देखिए कैसा आ रहा है। तो गाइड्स पिक्चर घुमाने में तकलीफ हो रहा था, इसलिए मैं फर्स्ट टाइम क्या कर रहा हूँ, इसका जो सारे सॉकेट हैं इसको सॉकेट को लगा देता हूँ और बोर्ड को जो है टीवी पे फिटिंग कर देता हूँ। और फिटिंग करने के बाद आपको फ्रंट की तरफ लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि पिक्चर में क्या बदलाव है। तो चलिए आप लोग ही देख सकते हैं क्या इसका जो चेंजेस है, क्या चेंजेस हुआ। इसका स्पीकर का वायर को मैं लगा देता हूँ थोड़ा सा। ओके, तो गाइस आप लोगों के मन में जो भी सवाल हो, जो भी क्वेश्चन हो टीसीएल कंपनी का, यानी टीसीएल कंपनी का बोल के नहीं, जो कोई भी कंपनी का टीवी हो जाए, आपके मन में अगर कोई क्वेश्चन प्रॉब्लम रहता है तो आप मेरे को कमेंट कर सकते हैं, मैं आप लोगों को हेल्प करूँगा, यानी आंसर दूंगा।
তুমি যাবা, তোমাকে তরকারি কাটতে যাবো দিব। তুমি ঠিকা নিয়েছো মাগিদের ঠিকা? মাগিরা কাজ করবে তো তুমি তো বেটা ছেলের অধিকার।
वाह, तो देखिए गाइड्स यहाँ पे देखिए पिक्चर कितना अच्छी आ रहा है।
বেটা ছেলের মাগিরা কি করবে? মাগি মাগি মাগি।
देखिए यहाँ पे पिक्चर कितना अच्छा आ रहा है, साफ। ओके, वीडियो क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी कितनी अच्छी आ चुके हैं पहले की तरफ से। तो गाइस देखते रहे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों।